हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे Airforce c group के लिए Numerical Aptitude यानी आपके मैथ्स के प्रैक्टिस सेट नंबर 4 को। और आज का जो प्रैक्टिस सेट होगा यह आपके टाइम एंड डिस्टेंस से रिलेटेड होगा, तो वीडियो पे बने रहिएगा, पूरा कंप्लीट वीडियो को वॉच कीजिएगा। इससे पहले हमने आपके लिए 3 और भी प्रैक्टिस सेट्स को दिया है, तो जिन्होंने भी उन सभी प्रैक्टिस सेट्स को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। तो चलिए बच्चे, वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे कुछ बोलना चाहेंगे कि आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमें सपोर्ट करते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं, दोस्तों में शेयर करते हैं, और जितना ज़्यादा आपका सपोर्ट हमें मिलता है तो उतना जल्दी से जल्दी हम आपके सिलेबस कवर करने की कोशिश करेंगे और आपको बेहतर से बेहतर क्वालिटी कंटेंट आपको देने का कोशिश हम करेंगे। बस आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है, तो ज़्यादा से ज़्यादा हमें सपोर्ट करें ताकि हमें भी लगे कि बच्चे पढ़ने के लिए इच्छुक हैं, ताकि उन्हें हम अच्छे से और भी पढ़ा सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियोज़ को, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 1 से। पहला क्वेश्चन आपका, क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि विंड ब्लोज 160 माइल्स इन 330 मिनट्स, हवा बहती है 160 माइल्स 330 मिनट में, यानी विंड जो है वो एक सौ साठ माइल्स को 330 मिनट में कवर कर लेती है। तो कहा जाता है कि फॉर 80 माइल्स, 80 माइल्स के लिए how much time required, 80 miles बहने के लिए उस हवा को कितना समय लगेगा। ठीक है, सिंपल कहा जा रहा है कि 160 माइल्स जो है वो हवा बहती है कितना देर में, 330 मिनट में। ठीक है, तो आपसे पूछा जा रहा है कि 80 माइल्स उस हवा को बहने में आपको कितना टाइम लगेगा। तो आप इसको यूनिटरी मेथड से भी बना सकते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम टाइम एंड डिस्टेंस की बात कर रहे हैं, तो आपको हम यहाँ पे टाइम एंड डिस्टेंस वाले फंडे से आपको बनाकर दिखाएंगे। ठीक है, तो चलिए हम आपको बताते हैं कि सबसे पहले जो 160 माइल्स बहती है 330 मिनट में, तो यहाँ से हम स्पीड को गेन करेंगे कि हमारा स्पीड आखिर कितना होगा, कितने स्पीड से हमारा बहती हवा बहती है ताकि वो 160 माइल को 330 मिनट में कवर कर लेती है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे आपका स्पीड क्या होगा, स्पीड। ठीक है, तो स्पीड इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। ठीक है, स्पीड इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इक्वल टू होता है distance upon, distance upon time. ठीक है, डिस्टेंस कितना है आपका, डिस्टेंस है आपका 160 माइल्स अपॉन टाइम कितना है 330। ठीक है, 0 से 0 कट गया, ये हो गया आपका 16 अपॉन 33। क्या हो गया आपका, ये आपका स्पीड हो गया। ये स्पीड किस में आएगा आपका बच्चे, ये स्पीड आएगा आपका माइल्स पर मिनट में, माइल्स पर मिनट में आपका ये स्पीड आ गया। ठीक है, नेक्स्ट बात कर रहे हैं कि 80 मिनट 80 माइल्स आपको हवा को बहना है तो समय कितना लगेगा। तो टाइम इक्वल टू होता है क्या, टाइम इक्वल टू होता है क्या होता है, टाइम इक्वल टू होता है distance upon speed, distance upon speed. ठीक है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस कितना दिया गया है, 80 दिया गया है। ठीक है, स्पीड कितना दिया गया है, स्पीड हमें यहाँ पे पता है, हमें 16 पता है और अपॉन 33 है, तो ऊपर क्या करेंगे, इसको 33 ऊपर लिख देंगे। ठीक है, और ये क्या निकलेगा हमारा, ये आपका निकलेगा मिनट में। आप इसे कैलकुलेट कीजिएगा, तो इसे कैलकुलेट करने के बाद आपका वैल्यू आएगा, वो आएगा 165 मिनट। कितना आएगा, 165 मिनट। ऑप्शन मैच करेंगे, 165 मिनट, यानी option number A is the right answer. ठीक है, पहले वाले से आपको स्पीड निकालना था और दूसरे वाले से स्पीड में आपको उसका यूज करना था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इसका आपको पीडीएफ चाहिए होगा तो Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, चलिए समझ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से बात करते हैं। कोई भी प्रॉब्लम होगा आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम आपके कमेंट्स का जवाब जरूर देंगे। नेक्स्ट है आपका, कहा जा रहा है कि एक्सक्लूडिंग स्टॉपेज, स्टॉपेज को छोड़कर the speed of the bus is चौवन किलोमीटर। ये क्वेश्चन जो है वो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा आप ध्यानपूर्वक देखिएगा। इस टाइप से क्वेश्चन बहुत बार आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक्सक्लूडिंग स्टॉपेज, स्टॉपेज को छोड़कर the speed of bus is चौवन किलोमीटर पर आवर। इस बस का जो स्पीड है वो चौवन किलोमीटर पर आवर है, ठीक है। एंड इंक्लूडिंग स्टॉपेज, स्टॉपेज को लेकर, स्टॉपेज को क्या कर सकते हैं आप, स्टॉपेज को, स्टॉपेज का मतलब ठहराव, ठहराव सहित, ठहराव को लेकर आपका जो बस का स्पीड है वो है पैंतालीस किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो कहा जा रहा है कि for how much, sorry for how many minutes, कितने मिनट के लिए does the bus, bus stop per hour, तो कितने मिनट के लिए एक घंटे में बस हमारा क्या हो रहा है, स्टॉप हो रहा है। देखिए अगर एक्सक्लूडिंग स्टॉपेज यानी स्टॉपेज को छोड़कर, एक्सक्लूडिंग स्टॉपेज ई और एस लिखते हैं, ठीक है। एक्सक्लूडिंग स्टॉपेज बस का जो स्पीड होगा वो कितना दिया जा रहा है, बस का जो स्पीड हमें दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है हमें चौवन किलोमीटर पर आवर, ठीक है, चौवन किलोमीटर पर आवर दिया जा रहा है। तो यानी कहने का मतलब है, इसका मतलब कि एक आवर में जो बस चलेगा वो चलेगा कितना, चौवन किलोमीटर। अगर स्टॉपेज को छोड़ दे तो बस हमारा एक आवर में चौवन किलोमीटर चल रहा है, ठीक है। आई बाई एस लिखते हैं अब, ठीक है। इंक्लूडिंग स्टॉपेज, स्टॉपेज को पकड़कर बात करेंगे तो बस का स्पीड जो दिया जा रहा है, बस का जो स्पीड दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है आपको 45 किलोमीटर पर आवर। तो इसका मतलब यह हुआ कि एक आवर में जो हमारा बस चला वो कितना चला, वो चला 45 किलोमीटर। अगर स्टॉपेज को छोड़ दे तो बस हमारा एक घंटे में चौवन किलोमीटर चल रहा है, और आपके स्टॉपेज को ले ले, स्टॉपेज को पकड़ ले तो बस हमारा 45 किलोमीटर चल रहा है एक घंटे में। तो आखिर वो कितना कम चल रहा है स्टॉपेज में। अगर देखिए सिंपली कहने का मतलब है कि अगर स्टॉपेज को पकड़ के चल रहे हैं तो बस स्वाभाविक है कम चलेगा, क्योंकि कुछ समय तो वो अपना स्टॉपेज पे ही दे देगा, कुछ अपने एक घंटा का कुछ समय अपना कुछ मिनट दो वो स्टॉपेज पे ही रुक जाएगा। जब स्टॉपेज में ही रुक जाएगा तो स्वाभाविक है वो कम चलेगा। तो आखिर वो कितना कम चला, तो 54 किलोमीटर में से 45 किलोमीटर घटा लेंगे तो कितना आएगा, 9 किलोमीटर। यानी अगर वो स्टॉपेज पे चला होगा तो वो 9 किलोमीटर रुका होगा, ठीक है, यानी वो 9 किलोमीटर कम चला। अगर स्टॉपेज पे रुका तो वो कितना, वो 9 किलोमीटर कम चला, ठीक है। तो इस 9 किलोमीटर चलने में उसको जितना समय लगेगा वही आपका क्या होगा, उतना ही देर समझ लीजिए वो रुका होगा। अगर ये 9 किलोमीटर चल जाता, सिंपली समझिएगा कि अगर ये 9 किलोमीटर चल जाता अगर वो बस, तो हम सिंपली कहते कि हमारा बस नहीं रुका है, ठीक है। लेकिन वो 9 किलोमीटर वो बस हमारा रुका है, कहा जा रहा है कि स्टॉपेज है तो स्टॉपेज पे रुका हुआ है बस, तो ये 9 किलोमीटर के आसपास वो डिस्टेंस नहीं कवर किया। तो इतना डिस्टेंस को नहीं कवर करने में जितना उसको टाइम लग जाएगा, ठीक है, वही उसका टाइम स्टॉपेज पे रुका होगा, ठीक है। तो चलिए हम इसको कैसे बनाएंगे, आपको निकालेंगे इसका टाइम कैसे निकालेंगे, इसका टाइम निकालेंगे, टाइम टेकन टू कवर हम लिखेंगे टाइम टेकन, ठीक है, टाइम टेकन टू कवर, ठीक है, 9 किलोमीटर, ठीक है। टाइम टेकन लगा उसको 9 किलोमीटर कवर करने के लिए, उसको कितना समय लगेगा, उसको समय लगेगा कितना, 9 अपॉन फिफ्टी फोर, ठीक है, नाइन अपॉन फिफ्टी फोर। और फिफ्टी फोर सोचिएगा कि आप ये हमने फोर्टी फाइव क्यों नहीं लिया, क्योंकि फोर्टी फाइव में इसको नहीं लेंगे, क्योंकि हमारा जो नॉर्मल जो स्पीड होगा बस का, यानी स्टॉपेज को छोड़कर वो चौवन किलोमीटर है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे नॉर्मल स्पीड को लेंगे, तो क्या लिखेंगे नाइन अपॉइंट फिफ्टी फोर, ठीक है। और ये आपका क्या है, ये नाइन आपका किलोमीटर में और ये आपका आवर में है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो वैल्यू आएगा आपका वो समय आपका आवर में आएगा, तो इसको क्या करना पड़ेगा आपको मिनट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो क्या कीजिए इसको आप सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। क्या कीजिए इसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है, तभी ये मिनट में आ जाएगा, ठीक है। तो इसे आप कैलकुलेट कीजिएगा तो कितना होगा आपका, इसे कैलकुलेट करने के बाद आपको कितना आएगा, ये सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, ये सिक्स टेन जा, तो कितना आ गया आपका टेन मिनट, कितना हो गया बच्चे टेन मिनट। तो दस मिनट क्या होगा वो स्टॉपेज पे रुका होगा, कितना मिनट, दस मिनट स्टॉपेज पे वो रुका होगा, यानी option number B is the right answer, ठीक है। कैसे हमने किया, हमने देखा कि कितना वो समय कित, कितना किलोमीटर कम चला, अगर स्टॉपेज के साथ रुका होगा स्टॉपेज पे तो वो आपका कुछ समय स्टॉपेज पे बर्बाद कर दिया होगा, तो वो जितना समय बर्बाद किया होगा उतना अगर समय आपका चल दिया होता तो कितना किलोमीटर चल दिया होता, तो वो नाइन किलोमीटर चल दिया होता, ठीक है, इसके अनुसार। तो इसी नाइन किलोमीटर चलने में जो समय होगा वही समय आपका स्टॉपेज पर रुक गया होगा, तो वही समय हमने यहाँ से फाइंड कर लिया, तो कितना गया आंसर आपका दस मिनट आंसर आ गया, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, a person crosses a six metre sorry six hundred metre long street in five minute. एक पर्सन है जो कि छः सौ मीटर का लंबे स्ट्रीट को पाँच मिनट में कवर कर लेता है, तो what is the speed in kilometre per hour, तो उसका स्पीड किलोमीटर पर आवर में कितना होगा। देखिए हम क्या करेंगे, आपका ये जो मिनट है इसको क्या करेंगे हम पहले सेकेंड में कवर क्या करेंगे, इसको चेंज करेंगे। स्पीड इक्वल टू होता है, स्पीड इक्वल टू होता है, मार्कर बच्चे थोड़ा सा काम नहीं कर पा रहा है, तो स्पीड इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इक्वल टू, थोड़ी देर रुक जाइए, देखिए स्पीड इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। स्पीड इक्वल टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। डिस्टेंस कितना है, 600 मीटर चला है, तो हम 600 मीटर लिखेंगे ऊपर, और टाइम कितना है, 5 मिनट है, तो हम इसको क्या करेंगे सेकेंड में चेंज करेंगे, तो फाइव इंटू सिक्सटी कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा हमारा सेकेंड में चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना टाइम्स कर जाएगा, ये आपका टेन टाइम्स कर जाएगा, और ये फाइव टू जा टेन, तो कितना हो जाएगा आपका ये टू, कितना जाएगा बच्चे आपका टू मीटर पर सेकेंड, कितना two metre per second, two metre per second हमारा स्पीड हो जाएगा। और इस स्पीड को किलोमीटर पर आवर में कहा जा रहा है आपको निकालना है, तो टू इंटू क्या करते हैं आपको मीटर पर सेकेंड को आपको किलोमीटर पर आवर में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, अठारह बटे पाँच से इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। अठारह बटे पाँच से हमने मल्टीप्लाई किया इसको, तो हमारा वैल्यू कितना आ गया आपका, हमारा वैल्यू आ गया ये आपका किलोमीटर पर आवर में, कितना में, किलोमीटर पर आवर में। तो हमने लिखा यहाँ पे किलोमीटर पर आवर, तो वैल्यू कितना हो गया आपका seven point two kilometre per hour, समझ रहे हैं। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं इसको बनाते हैं, समझ रहे हैं। नेक्स्ट सिंपल क्वेश्चन था ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a bus moves at a speed of 18 kilometre per hour. एक बस है जो कि इक्यासी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से मूव कर रहा है, तो the speed of the bus in metre per second, तो आपको स्पीड का बस मीटर पर सेकेंड में निकालना है, ठीक है। चलिए तो कैसे फाइंड करेंगे, देखिए आपको इक्यासी किलोमीटर पर आवर दिया जा रहा है, ठीक है, इक्यासी किलोमीटर पर आवर दिया जा रहा है, इसको आपको मीटर पर सेकेंड निकालना है, तो मीटर पर सेकेंड, किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, आपका किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, फाइव बाई एटीन से इसको क्या करते हैं हम डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो पाँच बटे अठारह यहाँ पे लिखेंगे हम, पाँच बटे अठारह, नहीं क्या हो जाएगा आपका मीटर पर सेकेंड में हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये आपका हो जाएगा बाईस पॉइंट पाँच मीटर पर सेकेंड, बाईस पॉइंट पाँच मीटर पर सेकेंड, यानी option number B is the right answer, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये एक बढ़िया क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन है। यहाँ पे हमने आपको दो एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अच्छे अच्छे कंसेप्ट आपको सिखाया है, दो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट सिखाया, आप उस दोनों कंसेप्ट को ध्यानपूर्वक सीखिएगा, ठीक है। एक पिछले क्वेश्चन में हमने आपको बताया था, कौन सा था, क्वेश्चन नंबर टू था, कौन सा था क्वेश्चन बच्चे, क्वेश्चन नंबर टू था, ठीक है। जैसे हमने ये क्वेश्चन बताया था जब आपको टाइम वाला जो प्रॉब्लम था जहाँ पे आपको बस स्टॉपेज पे रुक रहा है, ये क्वेश्चन, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू। और ये आपका एक क्वेश्चन है, कंसेप्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव का, ठीक है। ये भी क्या है, एक बेहतरीन कंसेप्ट है। यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि ये मोटर बोट कवर 25 किलोमीटर अप स्ट्रीम, एक मोटर बोट है जो कि 25 किलोमीटर कवर करता है अप स्ट्रीम में, ठीक है, 39 किलोमीटर कवर करता है डाउन स्ट्रीम में by travelling at the same speed, दोनों में सेम स्पीड से फॉर एट आवर, आठ घंटे तक, मतलब वो आठ घंटे चलता है तो 25 किलोमीटर अप स्ट्रीम में कवर करता है और 39 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में कवर करता है, ठीक है, डिस्टेंस को। ऑन अनदर ओकेजन, किसी अदर समय, किसी अदर ओकेजन पे this with the same speed, same speed से जो पहले वाला स्पीड था उसी स्पीड से it covers 35 kilometre up stream, वो 35 किलोमीटर अप स्ट्रीम में कवर करता है, बावन किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में कवर करता है इन 11 आवर। तो सिंपल कहने का मतलब है कि ग्यारह घंटे में, ग्यारह घंटे में वो जो हमारा बोट है वो कितना 35 किलोमीटर कहाँ पे अप स्ट्रीम में और आपका बावन किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में कवर करता है टोटल ग्यारह घंटे में, ठीक है। तो कहा जा रहा है कि what is the speed of the stream, तो आपके स्ट्रीम का स्पीड क्या होगा। स्ट्रीम का स्पीड कहने का मतलब आपका, या तो देखिए दो स्पीड होता है यहाँ पे जनरली, आपको अलग से हम जब चैप्टर बताएंगे स्ट्रीम एंड बोट तो वहाँ पे भी आपको अच्छे से समझाएंगे, तो यहाँ पे भी इसको समझिएगा, इससे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं कि जो आपका बोट जब चलता है नदी में तो वहाँ पे आपका क्या होता है, एक बोट का स्पीड होता है, एक स्ट्रीम का स्पीड होता है, यानी कहने का मतलब जो उसका बहाव होता है, जो धारा होता है, एक उसका अपना स्पीड होता है, ठीक है। तो वो आपको धारा का स्पीड यहाँ पे पूछा जा रहा है, ना कि बोट का स्पीड पूछा जा रहा है। तो बच्चे क्या करते हैं, कन्फ्यूजन, कन्फ्यूज हो जाते हैं, बोट का स्पीड लगा देते हैं, तो आपको बोट का स्पीड नहीं, आपको धारा का स्पीड बताना है, किसका स्पीड, धारा का स्पीड। तो देखिए हम क्या करेंगे, लेट करेंगे, लेट करेंगे, क्या लेट करेंगे कि बोट का जो स्पीड है, ठीक है, बोट का जो स्पीड है, थोड़ा देर रुक जाइए, ठीक है। तो क्या हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं कि मानते हैं कि बोट का स्पीड जो होगा वो एक्स होगा। हमने बताया कि दो स्पीड होगा, एक बोट का स्पीड होगा और दूसरा स्पीड होगा आपके स्ट्रीम का, यानी आपके धारा का। तो बोट का स्पीड एक्स होगा तो धारा का स्पीड क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। सिंपल सी बात है कि हमने एक को एक्स माना तो दूसरा को वाई मान सकते हैं, आप कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है। तो एक एक्स हो गया, दूसरा वाई हो गया, ठीक है।
चलिए, तो आपको कहा जा रहा है कि अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम, तो अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम का दो कंसेप्ट यहाँ पे होता है, तो उन दोनों कंसेप्ट का आपको समझना है। अगर उन दोनों कंसेप्ट को समझ पाते हैं तो इस टाइप के क्वेश्चंस, बोट एंड स्ट्रीम वाले क्वेश्चंस आप आसानी से बना पाइएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम का कंसेप्ट है। तो यहाँ पे अप स्ट्रीम के कंसेप्ट का मतलब होता है कि अगेंस्ट यानी धारा के विपरीत में चलना, अगेंस्ट द स्ट्रीम यानी धारा के विपरीत में चलना, ठीक है। तो अगेंस्ट जब स्ट्रीम की बात कही जाए, आपको अप स्ट्रीम की बात कही जाए, तो आप क्या करना है, आपको बोट के स्पीड में से आपको जो स्ट्रीम का स्पीड है यानी जो धारा का स्पीड है वो आपको क्या करना है, सब्सट्रैक्ट कर लेना है, यानी उसका डिफरेंस लेना है, यानी माइनस लेना है। तो हमने क्या किया, एक्स माइनस वाई ले लिया, ठीक है, ये समझ में आ गया। और आपको डाउन स्ट्रीम कहने का मतलब अलोंग द, यानी धारा के साथ चलना, यानी धारा के दिशा में चलना, अलोंग द स्पीड यानी along the direction of stream, ठीक है। तो उसका क्या हो जाता है कि जो आपका वेलोसिटी ऑफ बोट होता है प्लस वेलोसिटी ऑफ स्ट्रीम जो होता है वो दोनों का एडिशन हो जाता है, तो एक्स प्लस वाई हो जाता है, ठीक है। ये क्या हो गया आपका किलोमीटर पर आवर है, तो किलोमीटर पर आवर में ही हमने इसको माना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब हम क्या करने वाले हैं कि जो हमारा समय लग रहा है यानी 25 किलोमीटर अप स्ट्रीम और 39 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम चलने में, इन दोनों में जो समय लगेगा वो समय आपके 8 आवर के बराबर होगा, ठीक है। तो चलिए हम क्या करने वाले हैं कि 25 किलोमीटर चलने में जो हमारा समय लगा, अप स्ट्रीम में चलने में जो हमारा समय लगा वो कितना है आपका, वो आपका है, वो आपका है बच्चे 25 अपॉन क्या हो जाएगा, 25 अपॉन 25 अपॉन, ठीक है। तो क्या है आपका, पहले में क्या हो रहा है आपका 25 किलोमीटर चल रहा है, 25 किलोमीटर चल रहा है कितना अप स्ट्रीम में, और 39 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में, तो 8 उसको घंटा लग रहा है, ठीक है। तो हमने क्या किया, 25 किलोमीटर चलने में जो समय लगेगा वो हमने लिखा। तो अप स्ट्रीम में चलने का समय क्या होता है, एक्स माइनस वाई, हमने अभी आपको तुरंत बताया है, पिछले अभी तुरंत हमने थोड़ा देर पहले हमने आपको समझाया था कि अप स्ट्रीम में चलता है तो एक्स माइनस वाई स्पीड होता है और डाउन स्ट्रीम में एक्स प्लस वाई होता है। तो 25 किलोमीटर अप स्ट्रीम में चल रहा है तो टाइम कैसे निकालेंगे, डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है, तो 25 किलोमीटर आपका डिस्टेंस हो गया, स्पीड कितना है एक्स माइनस वाई, ठीक है। उस तरह 39 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में चला है तो 39 डिस्टेंस हो गया, अपॉन स्पीड कितना है डाउन स्ट्रीम का एक्स प्लस वाई है, और जो कि किसके 8 के बराबर हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली दूसरे केस के लिए हम क्या करने वाले हैं, उसको कितना समय लग रहा है आपको 11 घंटा लग रहा है और पच-, 35 किलोमीटर अप स्ट्रीम में, 52 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में वो चल रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, 35 अपॉन क्या लिखेंगे, 35 अपॉन एक्स माइनस वाई, ठीक है, 35 अपॉन, मार्कर थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है बच्चे, फंस जा रहा है फ़ोन थोड़ा, 35 अपॉन एक्स माइनस वाई, ठीक है, प्लस क्या करेंगे अपॉन, फिर क्या था आपका फिफ्टी, कितना था 52 था, कितना था बच्चे आपका बावन था ना, बावन अपॉन डाउन स्ट्रीम में चल रहा है, ठीक है। तो बावन किलोमीटर वो डाउन स्ट्रीम में चल रहा है, तो बावन अपॉन क्या लिखेंगे हम एक्स प्लस वाई, तो बावन upon fifty two upon fifty two upon x plus y, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखेंगे हम fifty two upon x plus y, ठीक है, ये आपका 52 है, ये आपका क्या है 52 है यहाँ पे, X plus Y, ठीक है, fifty two upon x plus Y, कितना समय लग रहा है आपको, ग्यारह घंटा लग रहा है इसमें। कितना समय लग रहा है, ग्यारह घंटा लग रहा है। यहाँ से आपको क्या करना है, इस दो इक्वेशन है, इस दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। हम कैसे सॉल्व करेंगे, आप क्या कीजिए, इस, इस इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए पहले वाले इक्वेशन नंबर वन को, इसको मान लेते हैं वन और इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू। आप इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को जब आप सॉल्व कीजिएगा तो आपको क्या आएगा, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को सॉल्व करने के बाद आपको एक्स और वाई में क्या होगा, वैल्यू मिलेगा आपको। जब इसको क्या करना है, इक्वेशन नंबर वन को सॉल्व करने के लिए और इक्वेशन नंबर टू को, दो इक्वेशन है, दो अननोन है, दोनों आपको पता है कि किसी भी दो अननोन को फाइंड करने के लिए दो इक्वेशन की जरूरत है, तो आपको दो इक्वेशन दिए गए हैं और दो अननोन भी है, तो आपको इसको, इसको कैसे सॉल्व करना है। आप क्या कीजिए, इक्वेशन नंबर वन को चार से मल्टीप्लाई कीजिए और इक्वेशन नंबर तीन को मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। इक्वेशन चार को मल्टीप्लाई, इक्वेशन नंबर चार को, सॉरी इक्वेशन नंबर वन को फोर से मल्टीप्लाई कीजिए, इक्वेशन नंबर वन को इसको क्या करेंगे हम फोर से मल्टीप्लाई करेंगे और इसको क्या करेंगे हम इक्वेशन नंबर टू को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, टू क्या करेंगे, इक्वेशन टू को फर्स्ट से घटा लेंगे, इक्वेशन टू को, इक्वेशन टू को फर्स्ट से घटा लेंगे, ठीक है। ये इक्वेशन टू है, ठीक है, और इक्वेशन आपका क्या है वन है, उसको क्या कीजिए फर्स्ट से घटाएंगे तो हमारा क्या निकलेगा, हमारा वैल्यू निकलेगा, ठीक है। देखिएगा हम कैसे करते हैं, यहाँ पे थोड़ा हम लिख लेते हैं फिर आपको बताते हैं, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिख नहीं पा रहे हैं तो इसका से हम आपको फिगर से भी समझा देते हैं, वहाँ से आपको शायद अच्छे से और क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं कि जैसे हमने क्या किया, इक्वेशन सेकेंड को इक्वेशन फर्स्ट से सब्ट्रैक्ट कर लिया तो हमें ये मिला, ठीक है, हमें ये मिला hundred upon x minus y minus one hundred five upon x plus y, ठीक है, सॉरी एक्स माइनस वाई। यहाँ से हमने क्या किया, इसको दोनों को सॉल्व किया तो हमें five upon x minus y equal to one मिल गया, ठीक है। तो ये हम इसका वैल्यू क्या मिला, x minus one equal to five, x minus one equal to five मिल गया। फिर क्या करेंगे हम यहाँ पे on substituting the value of x minus y equal to five in first, यानी हम क्या करेंगे इस एक्स माइनस वाई को हम वन में या फिर टू किसी में भी डाल के आप देख लीजिएगा। हम क्या किए यहाँ पे वन में डाले हैं तो हम यहाँ पे वन में डालेंगे तो हमें एक्स प्लस वाई का वैल्यू मिल जाएगा। तो x plus x plus y का वैल्यू थर्टीन और एक्स माइनस वाई का वैल्यू फाइव। आप इस दोनों को सॉल्व कीजिएंगे, ठीक है। ये आप इक्वेशन नंबर थ्री और इक्वेशन नंबर फोर इन दोनों को सॉल्व कीजिएगा और सॉल्व करने के बाद आपको वैल्यू आएगा एक्स इक्वल टू नाइन और y equal to four, x equal to nine और वाई इक्वल टू फोर, ठीक है। आपको दो वैल्यू मिला, एक्स का वैल्यू नाइन मिला और वाई का वैल्यू आपको कितना मिल गया, फोर मिल गया, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं कि हमें पूछा गया है क्या, हमें पूछा गया है आपका स्ट्रीम का वेलोसिटी, क्या स्ट्रीम का वेलोसिटी, और हमने स्ट्रीम के वेलोसिटी को ही वाई माना था, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा आपका फोर, क्या हो जाएगा आपका सिंपली फोर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमने y का वैल्यू हमें फोर मिल रहा है और उसी y को हमने स्ट्रीम का स्पीड माना था, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चे हमारा, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है, सॉरी क्या हो जाएगा आपका फोर नंबर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन मैच कर लेते हैं एक सेकेंड, थोड़ा फंस रहा है कुछ मोबाइल, ठीक है। तो आंसर क्या था हमारा, फोर आया था, तो आंसर क्या होगा, option number B is the right answer, ठीक है। तो चलिए बच्चे इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, वीडियो में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है इस कारण से, इसके लिए सॉरी बोलना चाहेंगे। आने वाले समय में आपको इस टाइप के प्रॉब्लम को फेस नहीं करना पड़ेगा। तो thanks for watching my video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा वीडियो को और दोस्तों में भी इसे शेयर कीजिएगा ज़रूर, ठीक है। तब तक के लिए वीडियो को यहीं तक रखते हैं, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।